हाई बच्चों आज के आप लोगों के किताब अभ्यास पांद असमल और दो जो इबार्टी सवाल है इसको हल करने के बारे में बताएंगे इसको कैसे हल किया जाता है असमें जो आपका पाहला सवाल दे रहा है लिख रहा है एक मोटर साइकल का मुल्य रुपया 50 हजार है यदि एक कार का मुल्य रुपया 2,15 रहो तो car car carrying motorcycle से कितना अधिक है जैसे पहले वी हम आप लोगों को बता चुके है इवार्ती सवाल का मतलग यह होता है जब तक आप उसको ध्यान से पढ़ेंगे नहीं जब तक इसको आप ध्यान से पढ़ेंगे नहीं तो आप समझ नहीं पाएंगे कि इसमें हमें क्या करना है जोड़ना है कि घटाना है तो इसके लिए सबसे ज़रूरी इसमें होता है कि जो भी प्रस्णया सवाल है दिया हुआ उसको ध्यान से पढ़ा है को क्या दे रहा है क्या कर रहा है और क्या पूछ रहा है तो यहां पे आप ध्यान देंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हमें इसको आपस में जोड़ना है कि घटाना है कैसे हमें या चीज प्राथ तो होगा जैसे यहाँ पर पूछा है ना साइकिल से कितना अधिक है मोटर साइकिल से कितना अधिक है कार का मुल मोटर साइकिल से कितना अधिक है तो जब तक आपको ध्यान से पढ़ेंगे नहीं तो आप समझ नहीं पाएंगे जो संख्याय दी है इसको कैसे हम करें तो सबसे पहले इसी दिए आपको ध्यान से इसको पढ़ना होगा तो दुबारा फिर देखिए हम पढ़ते हैं एक मोटर साइकल का मुल्य कितना है? पचास हजार कितना है? पचास हजार मोटर साइकल याद एक कार का मुल्य दो लाख पंदरे हजार है तो कार का मुल्य मोटर साइकल से कितना अधी तो कैसे क्या करेंगे यहां पे इसमें कार का मुल्य अधिक है ना कार का मुल्य मोटर साइकल की अपेच्छा जादा है यह सिर्क 50,000 है और कार का 2,00,00 है तो यहां कार का मुल्य जादा है इसमें से हम मोटर साइकिर के मुल्य को जब घटाएंगे तो जो अंतर प्राप्त होगा जो हमें घटाने पे प्राप्त होगा वही वह दोनों के बीच का अंतर भी होगा और वह साइकिर से उसका कार का मुल्य उतना अधिक वही अंस्वर होगा तेहां पे इसको हम घटाएंगे जब हल करेंगे यहां पे तेहां लिखेंगे कार का मुल्य कि दो लाक पंद्र हजार मोटर साइकिल का मुल्य कि इतना है पचास हजार यहां इसके घटाएंगे तो जैसे घटाना मापको पता है यहां जीरो गया जीरो यहां भी जीरो यहां भी जीरो सुने गया फाराला कि पार प्रक्षा πप यहां कितना वचा है एक यहां एक लिख देंगे इए अभी विः जो संख्याव प्राफ्थ हुई है जो अंतर प्राफ्थ हुआ है यहां पर ही हुआ कि हें कार का मुल्य दीयम् चत्रों में आप लिखेंगे कि उस्तर में कार का मुल्य मोटर साइकिल से मोटर साइकिल से कितना एक लाख पैंसथ हजार यहां रुपया रहेगा रुपया एक लाख पैंसथ हजार रुपया अधिक है यह आपका उत्तर होगा अब इसमें और आपके आगे कुछ सवाल है जो आप लोग स्वें हल करिएगा अब इसके बाद हम दस नमबर पे एक सवाल है आपको बता रहा है इसमें देखिये दे रहा है आपका 8,35,449 में से कितना घटाया जाए कि 50,000 प्राप्त हो कि 50,000 बचे या प्राप्त हो तो जैसे एक मुटी मुटा हम आपको बताते हैं जैसे मान लिजिए कि 50 रुपया है 50 रुपया मसे आपको 50 है कुछ भी समझ लिजिए 50 है 50 में से कितना घटाया जाए कि 10 प्राप्त हो 10 बचे मतलब तो क्या करेंगे 50 में से 10 जब आप माइनस करेंगे तभी न पता चलेगा 50 में से कितना घटाया जाए कि 10 बचे तो जब 50 को 10 से माइनस करेंगे 50 को माइनस 10 करेंगे जो बचेगा वही होगा तो 50 में से 10 घटाते हैं 40 इसका मतलब हम यह हुआ कि 50 में से अगर हम 40 घटाएंगे तो हमारे पास वही 10 बच रहा तो सेम उसी तरह से यहां पे भी जो दिया है 8,35,449 में से कितना घटाया जाए कि 50,000 प्रावत हो तो इस संख्या मसे जब हम इस संख्या को घटाएंगे जो अंतर मिलेगा वही आइनस्वर होगा अब देख लिजे कैसे जैसे माले चली हम यहां हल करते हैं 8,35,449 में पचास हजार पचास हजार माइनस पटाई 9 मसे 0 गया 9,3 मसे 0 3,4,5 अब यहां जाएगा ने 13 13 मसे 5 गया कितना बचेगा? 8 यहां कितना हुआ है? 8 गया ना, यहां 7 हुआ यह हुआ 7,85,449 अब यह जू मिला है अब यह क्या हो रहा है? अब यह हो रहा है कि जो हमारा यह 8,35,449 है उसमें से हम 7,85,449 को अगर हम घटाते हैं तो हमें कितनी संख्या पराप्त होगी? 50,000 यहां आरा यहां अब इसको चिक करना है या देखना है सही है कि गलत तो सीधे आपने हाँ पर लिखिए 8,35,449 रफ का रहे हैं समझने के लिए 8,35,449 में सिर्फ 7,85,449 माइनस करिए यही में आप पूछ रहा है 8,35,449 में से कितना घटाएं कि 50,000 बच्चे जो हमने यहां हल किया है उसके अनुसार 8,35,449 में से अगर हम 7,85,449 को घटाएंगे तो हमें कितना बच्चना चाहिए 50,000 वही यहां पर हम चेक कर रहे है देखिए 9 में से 9 गया 0 3 में से 3 गया 0 4 में से 4 गया 0 5 में से 5 गया 0 अब यहां 3 में से 8 नहीं जाएगा इसके पास कितना हो जाएगा 5 में से 8 गटाते हैं तो कितना बचेगा 5 ना 8 गटाते हैं तो कितना बचेगा 5 अब यहां कितना बच्चा है 7 7 में से 7 गया कुछ नहीं क्या हुआ है कितना है 50,000 तो सही है ना सवाल अब यहां यह बर दुबारा बताते हैं ध्यान से देखने वाली वारती सवाल ध्यान से देखने और पढ़ने के बाद आप असानी से उसको हल कर सकते हैं देखिए अब 8,35,449 में से कितना घटाया जाएगी 50,000 प्रातो तो हम वहां पे इस तरह के सवाल में तुरंत क्या करेंगे 8,35,449 जो भी संख्या यहां दिया हो मालिजिये जैसे उलारं के तोर पे यहां पे देखने लिख दिया है कि 5,000 5,000 में से 5,000 संख्या होगे 5,000 में से कितना घटाया जाएगी कि यहां पे एक हजार प्राप्त हो 5,000 में से कितना घटाया जाए कि एक हजार प्राप्त हो तो इस जगह कोई भी संख्या अगर दिया हो और यहां पे भी कोई संख्या दिया हो तो हम वहां पे सीधे बड़ी संख्या मेंसे छोटी संख्या को घटा देंगे घटाने के बाद जो प्राप्त होगा वही संख्या यहाँ पे अयंसर होगा जैसे 5000 में से कितना घटा hani कि 5000 प्राप हो 50 football less 1000 घटा कितना मिलेगा 4000 वही क्या हुआ आइनसोर हुआ अब 5000 है अगर 5000 में से 4000 आप चेक करते हैं माइनस घटाते हैं तो कितना बसता है 1000 बचे गाना तो इस तरह से आप यहाँ पे कोई भी संख्या लिखा हुआ हो या दिया हुआ हो तो आप सीधे इस तरह से घटाएंगे आपका जो प्राथ होगा वही वह आइनसोर हो जाएगा तो इस तरह से कोई भी भी रहे है आप भ्यान दीजिएगा सवाल का तेहां पे आपका 7,85,449 तो हमें आप आइनसोर लिखेंगे उत्तर लिखेंगे उत्तर द्यान दिया में से कितना घटाया जाए कि 50,000 प्राथ तो होगा लिखेंगे 7,85,449 घटाया जाए ठीक अब इसमें एक और सवाल आप लोगों को हल करके बता रहा है अब आपके किताब में 15 नमबर ते जो सवाल दिया है उसमें देखिए दे रहा है ये एक इलेक्ट्रोनिक दुकां की टीम दिनों की विक्क्रय है विक्रय मतलब विक्रय मतलब विक्रय हुआ विक्रय में है जैसे पैशय में दे रहा है कि कितने का समान विक्रय है तीम दिन में कितने का समान जो भी उसके दुकान में था कितना विका है सोमवार के दिन इसमें दे रहा लिकरा सोमवार रुपया 38,568 का जो सोमवार को उसके दुकान पे जो सोमवार की विक्टरेट हुआ है जो सोमवार को उसने समान बेचा है उसमें 38,568 का समान बेचा फिर मंगलवार को जो है 31,230 का समान बेचा फिर बुद्धवार को है 42,923 रुपे का समान बेचा है अब इसमें पूछ रहा है इतना बताया है सोमुवार को कितने का बिका मंगलवार को कितने रुपे का बिका है बुद्धवार को कितने रुपे का बिका है अब यहाँ पूछ रहा है इसमें देखिए ग्याद करो ए सोमवार और मंगलवार की विक्र है मतलब सोमवार को और मंगलवार को कितने का विक्री उसका हुआ था कि यहां पर सोमवार को जो आपका बिक्री हुआ है और 3568 रुपे और फिर मंगलवार को तो मंगलवार को हुआ है 3230 रुपे कि बिक्री पूछरा, आच अब क्या करेंगे, जब दोनों दिनों की बिक्रे जो हुआ है, उसको आपस में जोडेंगे, तरना हमें पते चलेगा कि दोनों दिन का बिक्रे कितना है, कि यहाँ पे लिखेंगे सोमवार की बिक्रे, कितना 38,000, 560, अब मंगलवार को, तो दिक्रे, 31,430, अब इसको आपस में जोडेंगे, तरना पता चलेगा, दोनों दिन का यहाँ आपस में जोडेंगे, यहाँ आपका होगे जाएगा 8, यहाँ हो जाएगा 9, इधर हो जाएगा 7, 5, 4, 7, 8, 9, 3, 6, यह हो गया आपका 79,750, यह क्या हुआ, मंगलवार और सोमवार और मंगलवार का बिक्रे, है, यहाँ लिख देखे इसका answer, यह का जो है, उप्तर, छे इसका लिए रधर निया, आपकाम साओड़ा और performance, यह क्यां झेगे, यहाँ डिक्रेहर यह क्यां फेलवार और और सरोर्ण एक्षा, यहाँ अलाद में गार-णिया, आंपकाम एकाम आधकार दतरन राजा आले कि यह आपका एका एंस्वार है यह में पूछा है सोमवार और मंगलवार की विक्रा कितना हुआ है 3798 अब दूसरा आपका पूछ रहा है इसमें बी ने दिखाया कि मंगलवार और बुदrates रहा है कि मैंगलवार और बुद्दवार का कूछरा कि कितने का विक्री उसका हुआ है आपस में जब जोडेंगे तब हमें पता से लेगा इसको नोट कर लिजिएगा यहीं पर हम फिर दुबारा इसको हल करने जा रहा है अब भी है जो मंगलवार और बुद्धवार तो मंगलवार को कितना हुआ है 31,230 31,230 अब भुद्धवार कितना हुआ है 42 सर्जान 930 अब दोनुट इनका पूछ रहा इसको आपस जोडेंगे इस तीन होगे आपका 3,2,5,9,2,1 एक बचा है एक दो और दो चार तीन और चार साथ ए मंगलवार और बुद्धवार दोनों दिर की बिक्र है कितना हुआ चोहतर हजार एक सो पिर्पान यहां पुद्धवार आपका अवन लिठेंगे से लिठेंगे की हुद्धवार आपका इसको भी नोठ कर ले कि आपको आपको आप अगला मार का तो फिर इसको आपास ने दूरू दूरेंगे जी है गुद्वार को मुद्वार को मुद्वार को तिकना है वियाली सजानों सब्सक्राइज कितना है आटी सब्सक्राइज आपस मुझोर देंगे तो फिर इसी तरह से पी नुराइज जार एक बचाइज दूहार कि नौ कि नौ पांचोड़ चार था जड़ा दो आट टांट इक गार कर चार से शा सकी आट या क्या हुआ इस गुद्वार को विक्रे का यह मैं पता चला कि इन कि पिक्री हुई थी कि इनिका वा समां देचा था यहां उसर मीं लिखेंगे आ बुद्रवार और सुम्वार की विक्र की रुपयार एक्यासी हजार चार्टो एक्यान से विक्र अब अगला देखे क्या पूछ रहा है डी में सुम्वार और मंगलवार की विक्र का अंतर का मतलब क्या होता है दोनों में माइना घटाया जाता है तभी का अंतर पता चलता है यहां छोटी सम्वार बड़ी संख्या में सब भटाएंगे तो हमें उसका अंतर पता चलेगा यहां पर हम यह देखेंगे कि किस ज्यादा विक्री हुआ है सुम्वार और मंगलवार तो सुम्वार को विक्रा आपका 38,560 और मंगलवार को 31,230 तो सबसे ज्यादा किस दिन विक्रा है सुम्वार को तो यहां घटाएंगे सुम्वार मंसे मंगलवार के विक्राका तो सुम्वार को विक्रा है 38,568 मंगलवार को 31,230 अंतर ग्याद करना है तो यहां घटाएंगे अब घटाएंगे इसको तो 8 मंसे 0 गया 8, 6 मंसे 3 गया 3, 5 मंसे 2 गया 3, 8 मंसे 1 गया 7, 3 मंसे 3 गया 0 कितना अंतर आया 7,338 रुपे का कहने का मतलब है कि सुम्वार और मंगलवार के विक्रा का जो अंतर है रुपे का जो अंतर है वह 7,338 है को सुम्वार को सुम्वार का सुम्वार का जो अंतर है विक्रा का अंतर के रुपे का आछर तेज़ा आपका इसका अंस्वर होगा अब देखिए आगे क्या पूछ रहा है मंगलवार और बुद्वार के विक्रे का अंतर मंगलवार और बुद्वार के दिर का एक पूछ रहा है इसको नोट कर लिए फिर आपका मंगलवार और बुद्वार को कितना विक्रा है तो लिखेंगे यहां पे बुद्धवार को की जिक्क्री जिक्क्राइब कितना है ब्याली सदा नोसो टेईज और फिर किस पूछ रहा है मंगलवार को मंगलवार को यह की सदा नोसो टेज मंगलवार की बिक्राइब एक तीस हजार बोसोत टीस अब धताएंगे तभी नांतर पता चलेगा तो फटाएंगे यहां पे तीर मसे जीरो गया तीर यहां दो मसे तीर नहीं जाएगा कोहांसिल बारा हो गया बारा मसे तीर कितना जाएगा नो होगा तीर यहां कितना है आठ आठ मसे दो गया शो यहां कितना है दो दो मसे एक एक चार मसे तीर गया कितना मसेगा एक यहां कितना अंतर आया इगार आजा चासो तीरानबे रुपया इगार आजा चासो तीरानबे रुपया मंगलवार अभुधवार के विक्रे का अंतर आया तो पुप्तर में निचेंगे बुधवार मंगलवार के विक्रे का अंतर रुपया इगार हजा चासो तीरानबे यह आका एंस्वर होगा फिर अब पूछ रहा है कि अगर वह ब्रिहस्पतिवार को रुपया कितना 62,265 का समान करे करता है तो उसके पास धनराच सेश मतलब कितनी बची है धनराच सेश मतलब कितना बचा है यह पूछ रहा है तो सबसे पहले क्या करेंगे हम यहां पे यह नदिरा है कि वह 62,265 का समान खरीद लिया किस दिन ब्रिहस्पतिवार को तो सबसे पहले हमें यह जानना होगा कि उसके पास तीन दिन में कितने पैसे का वह बिक्री किया था तो तीनों दिनों का विक्री जो हुआ था जो विक्रे हुआ था उसको आपस में जोडेंगे जो हमें प्राथ होगा उसमें से अब कितना यह फर्च किया है कितने का सामान लाया है उसको जब हम रखाएंगे तो उसके पास बची हुई धनराज का पता चलेगा तो यहां पर हम सोमवार और मंगलवा और बुद्धवार तीनों दिन का विक्री का हम देखेंगे कितना पैसा इसको प्राथ हुआ था तो यहां पर सोमवार का कल में सोमवार को कितना 38,568 फिल मंगलवार को खिकने का विक्री हुआ है 31,230 बुद्धवार को 42,923 इसको आपस में हम जोड़ेंगे तब हमें पता चलेगा कि वह तीन दिन में कितने का विक्री किया था इतने का समान बेचा है और उसके पास कितना पैसा है तब चलते यह जोड़ते हैं आठ जीरो तीन फिर आठ तीन कितना होगा कि गार एक हुआ हमें एक हास में मिला ना हासिल तो साथ और तीन दस दस दो बारह बारह को दो एक बचा फिर छे हो गया चे दू आठ और आठ शोले एक सब्तरह सब्तरह को साथ एक बचा नो एक दो दुबारह बारह को फिर दू एक बचा चार तिन साथ साथ और चार कितना होगा ते कितना हो गया एक लाख बारह हजा साथ सो एकईस इसका मतलब यह हुआ कि एक लाख बारह हजा साथ सो एकईस रूपे का वह तीन दिन में समान बेचा है उसके पास इतना पैसा अभी है अब इसमें से कितना वह खर्च कर ला है ग्रिहस्वत्वाय को 62,265 का और इतने पैसे में से अब 62,265 जो खर्च किया है समान खरीदने ने उसको जब भटाएंगे तब हमें पता चलेगा कि उसके पास कितनी धनराज कितना पैसा बचा हुआ है अब आप लिखेंगे दिनों दिनों का का विक्र रुपया एक लाख बारह हजा साथ पसो एक केश लुपया है अब जो खर्च हुआ है खर्च कि इतने का बारशच हजा तो सो पैसर बारशच हजा दो सो पैसर अब इसको घटाएंगे तो यहां 11 11 से 5 गया 6 यहां एक बचा है तो फिर हासिल लेगा फिर 11 से 6 गया 5 यहां कितने बचा 6 6 मसे 2 गया 4 इसा है आपका कितना है 2 2 मसे 2 गया 0 तो उसके पास बची धन्दास कितना हुआ पचास उसके बाद अब उसमें से हम जब घटाएंगे तरना हमें पता चलेगा कितना बचा है उसके पास बचा कितना है 50,456 रुपे इस तरह से यह आपका 15 जो है हल हुआ इसको आपको ध्यान से जो भी वीडियों में बताया गया है पढ़ाया गया उसको ध्यान से देखिएगा अगर किसी प्रकार की दिक्कत हल करने में आती है तो आप ग्रूप में पूछ सकते हैं झाल झाल